Hello दोस्तों, Thrill In Us पर आपका स्वागत है। मैं फिर से आपके लिए एक रोमांचक कहानी के साथ आया हूं। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं सुनील के साथ।
थोड़ा देर रुकने के बाद जब सामने से कुछ आवाज नहीं आया तो हिमांशु न जाने क्यों सामने से हेलो बोला और हिमांशु के बोलने के साथ ही सामने से एक आवाज आई,
हाँ बोलो हिमांशु।
अपना नाम सामने से सुनकर हिमांशु थोड़ा और डर गया। आखिर ये क्या हो रहा है और आखिर इसे मेरा नाम कैसे पता? कि फिर सामने से एक आवाज आई,
ज्यादा सोचने पर अपना दिमाग मत लगाओ, बस मेरा फोन कभी काटना मत।
पहले तो उसे लगता है कि उसके दोस्त उसके साथ मजाक कर रहा है। वो भी हंसते हुए कहता है, अच्छा भाई नहीं करूंगा, पर ये बता तू मेरा फोन उठा क्यों नहीं रहा है? तभी सामने से एक आवाज आती है,
मैं वो नहीं जो तुम समझ रहे हो। खैर अब मेरी बात ध्यान से सुनो। आज रात तुम्हें मंडी के पास वाले डेपो में जाना होगा और मैं जो कहूँगा वो करना होगा। अगर तुमने फोन काटने की कोशिश की तो इसका अंजाम बहुत खतरनाक हो सकता है।
उसी वक्त हिमांशु के रूम का बल्ब एकदम से आवाज के साथ में फट जाता है। हिमांशु ये सारी बातों से बहुत सहम सा जाता है। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा होता है कि उसके साथ जो कुछ हो रहा है ये सपना है या कुछ और। वो किसी तरह हिम्मत जुटाकर आखिर पूछ ही लेता है, कौन हो तुम? तुम्हें मेरा नाम कैसे पता? सामने से फिर एक आवाज आती है,
हमारा रिश्ता बहुत पुराना ना सही, पर रिश्ते की गहराई काफी होगी। बस जो मैं बोलता हूँ वो तुम्हें करना है।
हिमांशु रूम के एक कोने में बैठे बैठे रात होने का इंतजार करता है। रूम में एकदम सन्नाटा था कि अचानक रात के 2 बजे मोबाइल से आवाज आई,
वक्त आ गया है हिमांशु।
हिमांशु बिना कुछ बोले निकल जाता है और सुनसान सड़क से डेपो की तरफ जाता है। अचानक से फोन से आवाज आती है,
रुको, वो इसी तरफ आ रहा है। तुम्हें अगर मुझसे छुटकारा चाहिए तो तुम्हें इसकी जान लेनी होगी।
हिमांशु के पैरों तले मानो जमीन ही खिसक गई हो। वो डर के मारे मोबाइल वहीं गिरा देता है। सामने से एक आदमी अपने साइकिल से इसी तरफ आता हुआ दिखाई देता है। हिमांशु उसे देखता ही रह जाता है, पर उसकी हिम्मत नहीं होती है उसे कोई भी नुकसान पहुंचाने की। हिमांशु फोन को वहीं रास्ते के साइड में दफनाकर घर आ जाता है। घर पहुंचते ही वो सीधा अपने रूम में चला जाता है, पर कमरे में जाते ही वो देखता है कि उसका बिस्तर पूरा मिट्टी से भरा हुआ था। इसके पहले कि वो कुछ समझे, न जाने कहाँ से एकदम से जोरों की हवा चलती है और सारी मिट्टी हिमांशु की तरफ उड़ने लगती है। हिमांशु कुछ देख नहीं पा रहा होता है क्योंकि उसकी आंखों में अब मिट्टी जा चुकी है। वो यहाँ वहाँ संभलते हुए किसी कोने की तलाश में होता है कि अचानक से उसका पैर पता नहीं किसी चीज से टकरा जाता है। वो गिरने ही वाला होता है, पर किसी तरह खुद को संभाल लेता है। आंखें किसी तरह खुलने पर उसे अपने ठीक सामने वो मोबाइल दिखाई देता है। अभी अभी हुए हादसों से हिमांशु निकलने की कोशिश ही कर रहा था कि वो मोबाइल फिर से बजता है। हिमांशु ने उस मोबाइल को उठाया और बैल्कनी के नीचे फेंक दिया। जैसे ही मोबाइल के नीचे गिरने की आवाज आई, तुरंत मानो ऐसा लगा कि वही मोबाइल की आवाज अब हिमांशु के कमरे से आने लगी हो। वो कांपते हुए कमरे में जाता है। कुछ समय पहले जो मिट्टी उसे दिखाई दे रही थी, अब वहां जरा सा भी मिट्टी का नामो निशान नहीं था। वो डरते हुए धीरे धीरे आवाज की ओर बढ़ता है। मोबाइल आंसर करके जैसे ही हेलो बोलता है, सामने से फिर से वही आवाज आता है।
तुझे क्या लगा ये सब करके तूने मुझसे पीछा छुड़वा लिया? जब तक मेरा बदला पूरा नहीं होता मैं तुझे सुकून से जीने नहीं दूंगा।
हिमांशु रोते हुए पूछता है, क्यों? पर मेरे साथ ऐसा क्यों? क्या बिगाड़ा है मैंने तुम्हारा? मोबाइल से आवाज आती है,
बिगाड़ा तो मैंने भी कुछ नहीं था योगेश का, पर उसने भी चंद रुपयों का लालच के लिए मेरी जान ले ली। बदला लिए बिना मेरी आत्मा यही इस मोबाइल में अटकी रहेगी।
हिमांशु रोते हुए कहता है, प्लीज़ प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, मैं किसी की जान नहीं ले पाऊंगा, ये मुझसे नहीं होगा। मोबाइल से आवाज़ आती है,
इस बार अगर तुमने योगेश को नहीं मारा तो इस बार की तरह जिंदा नहीं बचोगे।
दूसरे दिन हिमांशु फिर से उसी सुनसान सड़क पर जाता है और योगेश के आने का वेट करता है। जब उसे योगेश सामने से आते हुए दिखता है, वह उसे हाथ दिखाकर रुका देता है। योगेश साइकिल रुकाते हुए, क्या हुआ, क्यों रुकाया बे? हिमांशु उसे कुछ बोलने से पहले ही योगेश ने हिमांशु का कॉलर से पकड़ लिया। हिमांशु अपने कॉलर को छुड़ाते हुए सामने से देखा तो एक कार बड़ी तेजी से आ रही थी। हिमांशु ने अपने आप को छुड़ाते हुए छलांग लगाकर वहां से हट गया, पर योगेश वहां से कूद नहीं पाया और उस गाड़ी ने योगेश को कुचलते हुए चला गया। आगे जाके उस कार वाले ने कार रुकाया और उतर के देखा तो वहां योगेश खून में लथपथ पड़ा था। अचानक से हिमांशु को अपने जेब में कुछ आवाज आई। मोबाइल निकालकर देखा तो वो आवाज मोबाइल बंद होने की थी। हिमांशु कुछ समझ नहीं पाया, पर वहां से भागकर चला आया और घर आते ही मोबाइल ऑन करने की कोशिश की, पर ना मोबाइल ऑन हुआ और ना ही फिर से कभी बजा। हिमांशु उस दृश्य को अपने आंखों के सामने से कभी हटा ना सका। आज भी उसे बुरे सपने आते हैं और वो खुद को योगेश का कातिल समझता है। आज के लिए बस इतना ही। मैं सुनील आपके लिए ऐसी ऐसी मज़ेदार वीडियो और कुछ डरावनी वीडियो के साथ आते रहूँगा। कहानी पसंद आने पर Please Like, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। Thank you.